दोस्तों UP triple S C Lekhpal form का जो लिंक वो एक्टिवेट हो चुका है। सबसे पहले हम लोग ये देखेंगे कि UP triple S C form को जो फिल करना है उसमें किन किन बातों को ध्यान में रखना है और हमें किन किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता पड़ेगी, कौन लोग फॉर्म को फिल कर सकते हैं, कौन लोग फॉर्म को नहीं फिल कर सकते। हम लोग पूरे इस वीडियो में पूरा पूरा विस्तार से चर्चा करने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहे और पूरे इंस्ट्रक्शन को ध्यान से सुने कि UP triple S C Lekhpal ने क्या क्या इंस्ट्रक्शन निकाला है, किन लोगों का फॉर्म नहीं फिल हो पाएगा और किन लोगों का जो फॉर्म फिल होगा किन किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि क्या प्रोसेस है लिंक को क्लिक करने का और फॉर्म के इंटर करने का। सबसे पहले हम लोग सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम पे जा कर के यूपी ट्रिपल सी वाले ऑप्शन को क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर जा कर के आप लोग अब क्लिक here पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक here पर क्लिक करने के बाद हम लोग फॉर्म में एंटर कर लेंगे। यहाँ पर आपका देखिए ऑप्शन ओपन हो गया। यहाँ पर ओपन होते ही आपको जॉब नोटिफिकेशन में पूरा इन्फॉर्मेशन लिखा हुआ, दो ऑप्शन यहाँ पे दिया हुआ है। आप देख रहा हो कि पंद्रह बारह में भी एक वैकेंसी आई है, इसका भी यहाँ पर ऑप्शन लिखा हुआ है एक सात एक में, यानी कि आज आपका जो लिंक एक्टिवेट हुआ इसकी वैकेंसी है। तो आपका ये ऊपर वाला लेखपाल वाला है, नीचे वाला भी वैकेंसी कोई है। आइए देख लेते हैं कि कौन सी वैकेंसी आपके काम लायक है। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि यूजर इंस्ट्रक्शन में किन किन बातों को हम लोगों को ध्यान में रखना है। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं यूजर इंस्ट्रक्शन, फिर हम लोग चलेंगे अप्लाई वाले सेक्शन पे। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं यूजर इंस्ट्रक्शन में कि क्या क्या इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। यहाँ पर आते हैं यूजर इंस्ट्रक्शन वाले ऑप्शन पे, तो यहाँ पर देखिए दिया हुआ है इंग्लिश में ही। पहले हम लोग पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, पीडीएफ डाउनलोड करने के बाद फिर देखेंगे क्या क्या है। तो आइए हम लोग शुरू करते हैं पीडीएफ। सबसे पहला इंस्ट्रक्शन ये है आपका कि जो लोग पेट का एप्लीकेशन डाले थे और पेट का एग्ज़ाम दिए थे, जिन भाई लोगों ने पेट का एग्ज़ाम दिया था वे लोग ही इस फॉर्म को भर पाएंगे। पहली बात तो मैं ये बता दूं, जिन भाई लोगों ने पेट का एग्ज़ाम नहीं दिया है वे इस फॉर्म को फिल नहीं कर पाएंगे। अच्छा, किन किन डॉक्यूमेंट की आवश्यकता पड़ेगी, सबसे पहले देखते हैं हम लोग। सबसे पहला ऑप्शन लिखा हुआ है कि जो पेट में रजिस्ट्रेशन नंबर मिला हुआ है आपको, जो पेट का रजिस्ट्रेशन नंबर है उसको आवश्यकता पड़ेगी, दो विकल्प में उपलब्ध कराए गए हैं। अच्छा, क्या क्या लिखा हुआ, अभ्यर्थी को प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के रजिस्ट्रेशन नंबर के प्रमाणीकरण हेतु दो विकल्प उपलब्ध कराए गए हैं। कौन कौन सा? पहला है व्यक्तिगत विवरण के साथ, मतलब कि पर्सनल डिटेल डालना है उसमें। इसमें क्या क्या डालना है आपको, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, जेंडर डालना है, उत्तर प्रदेश का मूल निवास और श्रेणी कैटेगरी जो भी कुछ डालना है आपको डाल करके लॉगिन कर सकता है। दूसरा ऑप्शन क्या लिखा है, मतलब कि ओटीपी। ओटीपी अब मैं आपको बताऊंगा अभी कि फॉर्म को कैसे फिल करना है। यहाँ से आप पहले इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं। फिर दूसरा एक ओटीपी, यानी अभ्यर्थी प्रारंभिक अर्हता परीक्षा 2021 के रजिस्ट्रेशन नंबर व रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर ईमेल पर प्रेषित किए गए ओटीपी के माध्यम से लॉगिन कर, कर सकते हैं। मतलब कि अब पास दो ऑप्शन है, ठीक है, ओटीपी से भी लॉगिन कर सकते हैं और यहाँ पर जाकर के फर्स्ट ऑप्शन से भी आप लोग लॉगिन कर सकते हैं, खुद आप ये मोबाइल से फॉर्म भर सकते हैं। अच्छा, आवेदन की प्रक्रिया की बात कर लें तो पहला लिखा हुआ है, इस भाग में लॉगिन करने के उपरांत अभ्यर्थी को प्रारंभिक परीक्षा अर्हता परीक्षा 2021 में दर्ज की गई अपनी व्यक्तिगत सूचनाएं जैसे नाम, पिता या फिर पति का नाम, यदि मान लीजिए कोई लेडीज़ होगी तो उसके पति का नाम होगा, माता का नाम, उत्तर प्रदेश का मूल निवासी, श्रेणी ईडब्ल्यूएस होगा तो ईडब्ल्यूएस में क्षैतिज आरक्षण से संबंधित विवरण, डेट ऑफ बर्थ, लिंग, वैवाहिक स्थिति, संपर्क हेतु मोबाइल नंबर, ईमेल आदि विवरण स्वतः प्रदर्शित होगी। मतलब कि आप जब पेट में जो आप डालें हैं पूरी इन्फॉर्मेशन वो ऑलरेडी इसमें उठा लेगा। कहाँ से उठा लेगा? जो पेट का form भरे हैं वहाँ से जो रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिला है ना, उसी रजिस्ट्रेशन नंबर से जो भी इन्फॉर्मेशन आप pet exam में भरे होगे वहाँ से उस form से ही आपका पूरा डिटेल उठा लेगा। मतलब कि थोड़ा सा मेहनत कम करना पड़ेगा। सेकंड है, सेकंड में क्या करना पड़ेगा, इस भाग में अभ्यर्थी को विज्ञापन में प्रकाशित अनिवार्य अर्हता से संबंधित अच्छा फोटो और हस्ताक्षर कैसे, अच्छा मैं आपको अभी बता दूंगा कि फोटो को कैसे कम किया जाता है, कैसे ज़्यादा किया जाता है, सब कुछ मैं आपको बता दूंगा। पहले यहाँ पर देख लेते हैं। तीसरा क्या लिखा है वन पॉइंट थ्री में, फोटो और हस्ताक्षर से संबंधित यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है। लिखा हुआ कि इस भाग में अभ्यर्थी अभ्यर्थी शुल्क जमा करने की निर्धारित अंतिम तिथि के उपरांत शुल्क जमा नहीं कर पाएगा। सबसे बड़ी बात तो ये है कि यदि समय से आप लोग फी पेमेंट नहीं करते हैं तो फिर हमारे भाइयों आप लोगों का पैसा नहीं जमा होगा और फिर form भी सबमिट नहीं होगा। इस तरीके से आप लोग देखते हैं। तो इस तरीके से हम लोग सारा नोटिफिकेशन पढ़ने के बाद हम लोग चलेंगे आप लोग कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे। कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे जब क्लिक करेंगे हम लोग तो हम लोग के पास एक पेज खुल के आएगा। इस पेज पर लिखा हुआ है क्या, खूब ध्यान से इसको पढ़ लेंगे। यहाँ पर लिखा हुआ Q click to view post vacancy, ठीक ना, वेरिफिकेशन। फिर उसके बाद नीचे आते हैं, आवेदन पत्र भरने के लिए आवेदक निर्देश नीचे दिया हुआ है। उसके बाद नीचे आते हैं हम लोग, सबसे नीचे आते हैं, सारा निर्देश है जो कि पहले ही हम लोग पढ़ चुके हैं। लिखा हुआ सब कुछ हम लोग ऊपर पढ़ चुके हैं। इसको क्लिक करके एग्री कर देंगे। मैं भी अब आप लोग अपना सारा form फिल कर लेंगे, बट फिर भी मैं पूरा प्रोसेस बता देता हूँ कि क्या है पूरा form फिल करने का प्रोसेस। तो आइए हम बताते हैं आपको कि क्या है पूरा form को फिल करने का प्रोसेस। तो सबसे पहले लिखा हुआ है कि थ्रू पर्सनल डिटेल, अपने पर्सनल डिटेल से लॉगिन होना चाहते हैं कि थ्रू ओटीपी से लॉगिन होना चाहते हैं। तो मैं आपको पर्सनल डिटेल से लॉगिन करता हूं। आपका यदि पर्सनल डिटेल नहीं मिल रहा है तो आप ओटीपी के माध्यम से भी लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है। यदि ओटीपी पर क्लिक करते हैं तो इसमें आपको pet का रजिस्ट्रेशन नंबर मांगेगा, फिर मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा और फिर वहाँ से आप लोग कर लोगे। तो चलो हम ओटीपी के ही माध्यम से करते हैं। तो मैं ओटीपी के नंबर से कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ आपका नंबर, आपके का मतलब मेरा नंबर होगा वन जीरो। आने के बाद हम लोग ओटीपी क्लिक इंटर करेंगे यहाँ पे, और ओटीपी इंटर करते ही नीचे आएगा वेरिफिकेशन कोड, यानी जो कैप्चा कोड है इसको यहाँ पर इंटर करना है हमको। हम कैप्चा कोड डालते हैं स्मॉल एस P K, ठीक है। उसके बाद क्लिक टू प्रोसेस, प्रोसेस करते हैं। प्रोसेस करते ही आपका form क्या हो गया, ओपन हो गया। अब हमने देखिए ओ टी पी इंटर किए, हमने ओ टी पी के थ्रू हमने लॉगिन किया। तो ओ टी पी के थ्रू जब हमने form को लॉगिन किया तो यहाँ पर पूरा पोस्ट लेखपाल सिलेक्शन टाइप सब कुछ लिखा हुआ है, पर्सनल डिटेल। देखिए यहाँ पर हमने जैसा कहा था कि पूरा इन्फॉर्मेशन डालते ही आपका यहाँ पर खुल जाएगा, ठीक है। पूरी इन्फॉर्मेशन जो डाले हुए होंगे आप लोग वहाँ पे पेट वाले form में सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ खुल जाएगा आपको। वहाँ पर कुछ भरना नहीं है आपको, सब कुछ पहले से फ्री भरा, फ्री से भरा हुआ है, मोबाइल नंबर वंबर सब कुछ भरा हुआ है, सब कुछ भरा हुआ है, इसमें कुछ भी आपको देखना नहीं है, सब कुछ पहले से। हाँ कोई करेक्शन है तो आप लोग यहाँ से करेक्शन कर सकते हैं, बट अभी भी ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ नीचे आते हैं, detail for essential qualification for the post of lekhpal. इस वाले सेक्शन में, इस वाले सेक्शन में यहाँ पर जो लिखा हुआ है डिटेल फॉर द, ये अलग से माना मांगा है आपका डिटेल, तो यहाँ पर हम लोग को डिटेल फिल करना ही पड़ेगा आपका, ठीक है। यहाँ पर आते हैं, यहाँ तक तो फिल है आपका, हाई स्कूल इंटरमीडिएट वाला आपसे ऑप्शन ही मांगा था, यहाँ पर और कोई ऑप्शन आपका नहीं लिखा हुआ है मे बी। तो कैंडिडेट मस्ट हैव पास्ड, तो यस कर लेंगे यहाँ पे, चूँकि हाई स्कूल इंटरमीडिएट पास होंगे आप लोग तभी pet का form भरे होंगे। तो अपना सारा इन्फॉर्मेशन डालने के बाद इंटरमीडिएट का, इंटरमीडिएट का इन्फॉर्मेशन पड़ेगा आपका, ठीक है। यहाँ पर कैप्चा कोड डाल लेंगे, ये वाला captcha code J V S A capital G, captcha code डाल करके आप यहाँ पे सबमिट कर लेंगे, सबमिट कर लेंगे। इस तरीके से आपका सेकेंड ऑप्शन भी कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। फर्स्ट तो हुआ था, सेकेंड ऑप्शन भी आपका कंप्लीट हो गया। रजिस्ट्रेशन नंबर इस तरीके से आपको मिल जाएगा, पूरा इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये पूरा आपका परसेंटेज है। आगे बढ़ जाएंगे हम लोग। री अपलोड करना चाहते हैं तो री अपलोड कर सकते हैं आप लोग, ठीक है। इस तरीके से फ़ोटो वाला सेक्शन भी आपका कंप्लीट हो जाता है। नीचे सारा कुछ दिया हुआ है, सारा कुछ अपना चेक कर लीजिएगा। यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपका एज प्रूफ सर्टिफिकेट मांगेगा। वैकल्पिक ऑप्शन है, आप चाहें तो फिल कर सकते हैं या फिर चाहें तो नहीं फिल कर सकते हैं। वैसे आपके पास ऑप्शन है तो आप यूपी बोर्ड का क्लास टेंथ का सर्टिफिकेट डाल करके यहाँ पर फिल कर सकते हैं। नीचे लिखा है रेसिडेंटल प्रूफ, यानी कि वैकल्पिक, ये भी वैकल्पिक है आपका, निवास प्रमाण पत्र डाल करके भी आप लोग फिल कर सकते हैं। उसको भी अपलोड भी करना उसका फ़ोटो जेपीजी form में। सब कुछ इन्फॉर्मेशन फिल करने के बाद लास्ट में फिर आपसे वेरिफिकेशन कोड मांगेगा, ए इस वेरिफिकेशन कोड को डालने के बाद सेव एंड प्रोसेस करेंगे और कंफर्म करके आगे भरेंगे। तो यानी कि अब आपका लास्ट ऑप्शन आ चुका है फ़ी पेमेंट वाला। तो यहाँ पर जा कर के आप लोग फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। तो फ़ी पेमेंट का क्या ऑप्शन हम लोग क्लिक करते हैं, तो सबसे पहले हम क्लिक करते हैं proceed to payment the fee of final submission. तो फाइनल सबमिशन के लिए फ़ी पेमेंट करते हैं हम। यहाँ पर सबसे लास्ट ऑप्शन है फ़ी पेमेंट करने का। तो यहाँ पर पच्चीस रुपया फ़ी लग रहा है आपका, बहुत मेहरबानी गवर्नमेंट का, पच्चीस रुपया फ़ी लग रहा है आपका, ठीक है। वैसे आप गवर्नमेंट पहले ही ले चुकी है सौ रुपया, ठीक है, पच्चीस रुपया ये हो गया आपका। आइए अब हम फ़ी को पेमेंट करते हैं, कैसे देखते हैं। तो आशा करता हूं कि आप लोगों को पूरा प्रोसेस खूब अच्छे से समझ में आया होगा। आप लोग भी अपना फॉर्म समय से फिल कर लें, जिससे कि वेबसाइट पर ज़्यादा लोड न पड़े और समय समय से सबका फॉर्म फिल हो जाए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।